हम्म। सो इसका जो आंसर होता है कि what is the maximum number of async method that can be executed. ये नॉर्मली क्वेश्चन पूछा नहीं जाता है, बट इससे डिफरेंट तरह का एक एरर आता है, कुछ तो एरर आता है, वो एरर मुझे पूरा याद नहीं है। तो उसमें क्या होता है कि किसी भी ऑर्ग में जो तुम्हारा स्टार्ट, एग्जीक्यूट और फिनिश मेथड होते हैं ना, उनका एक काउंट होता है कि इतना ही वो एग्जीक्यूट कर सकते हैं एक ऑर्ग में, उससे ज़्यादा नहीं कर सकते। ठीक है।
हम्म।
तो नॉर्मल उसका होता क्या है, हमारा जो भी ये है इसका जो नॉर्मल काउंट होता है वो होता है टू लाख फिफ्टी थाउजेंड। ठीक है। तो इसमें क्या होता है कि या तो जो है क्या कहते हैं टू लाख फिफ्टी थाउजेंड होगा, या फिर टोटल नंबर ऑफ जो लाइसेंसेस होते हैं Salesforce लाइसेंस, ठीक है, total number of Salesforce licence into two hundred, whichever is greater.
हम्म,
अब या तो ये वाला ग्रेटर होगा, total number of Salesforce licence into two hundred, और या तो ये। तो फॉर एग्जांपल हमारे ऑर्ग में तो Salesforce के दो सौ ला-, दो लाइसेंस होते हैं। अगर देखोगे यहाँ पे जाके ऑर्ग में, तो वहाँ पे तुमको Salesforce के दो लाइसेंस दिखेंगे, उससे ज़्यादा नहीं दिखेंगे। ठीक है।
हम्म,
इसमें कंपनी मतलब लॉग इन करके कंपनी इंफॉर्मेशन में जाओगे
हम्म,
तो कंपनी इंफॉर्मेशन में नीचे यहाँ पे जाके दिखेगा कि किस यूजर लाइसेंस जो है। Salesforce के हमारे पास कितने, दो हैं। ठीक है। तो अगर हम दो से दो सौ का गुणा करेंगे तो सिर्फ चार सौ होगा, है ना।
हम्म, हम्म,
लेकिन यहाँ पे हम क्या कह रहे हैं कि या तो टू फिफ्टी थाउजेंड मतलब टू लाख फिफ्टी थाउजेंड होगा, या फिर total number of Salesforce licence into two hundred. So इस केस में ज्यादा कौन सा है, इस केस में ज्यादा है दो लाख पचास हजार। तो हमारे, हमारे ऑर्ग की जो लिमिट है वो है दो लाख पचास हजार। तो हमारा जो अब लेकिन ये है इन ट्वेंटी फोर आवर्स, हम्म, ये जरूरी है कि ये जो लिमिट है ट्वेंटी फोर आवर्स की है कि एक दिन में <clears throat> इतने मेथड्स एग्जीक्यूट हो सकते हैं, एसिंक्रोनस मेथड्स, जैसे कि अपना फिनिश, एग्जीक्यूट और अपना फीचर वाला, क्यूबल वाला हो गया, वो सब मिला, सॉरी जो batch के मेथड्स होते हैं स्टार्ट, फिनिश, एग्जीक्यूट, वो सारे के सारे एक दिन में इतनी बार एग्जीक्यूट हो सकते हैं, इससे ज्यादा नहीं हो सकते। ठीक है। या फिर कोई बहुत बड़ा क्लाइंट है जिसके पास, अ, बहुत सारे लाइसेंस हैं, लाखों में लाइसेंस हैं, तो उसका वो फिर ये वाला अप्लीकेबल होगा। तो इनमें से कोई भी जो भी ज्यादा होगा वो लिमिट होती है ट्वेंटी फोर आवर्स की। ठीक है। इसका कुछ, अ, लिमिट का नाम याद नहीं आ रहा, बट इसमें आता है कि एरर आती है कि, अ, एसिंक्रोनस लिमिट एक्सीडेड, ऐसे करके कुछ तो एरर आती है जिसमें वो बताता है कि टू लाख फिफ्टी थाउजेंड आपका लिमिट एक्सीड हो गया है, अब आप कल आना, वैसा वाला सीन है, है ना।
जी। हम्म,
तो वो चीज़ होती है।
क्या हम कॉल आउट मेक कर सकते हैं batch apex से? आ, बिल्कुल कर सकते हैं। कॉल आउट मतलब इंटीग्रेशन का होता है। अगर अभी इंटीग्रेशन हम पढ़ नहीं रहे तो इंटरव्यू में कोई पूछे तो उसको बोल सकते हो कि इंटीग्रेशन पे मैंने काम नहीं किया हुआ है, ठीक है।
जी।
लेकिन तुम्हें ये पता है कि हाँ कर सकते हैं। कैसे? For this we need to implement implement an interface, और उस इंटरफेस का नाम है database dot allows call out, allows call outs, ठीक है।
जी।
ये उस इंटरफेस का नाम है। अगर इस इंटरफेस को इम्प्लीमेंट नहीं करेंगे तो वो फिर कॉल आउट नहीं करने देगा, ठीक है।
जी।
ये होता है वो interface, database dot allows call out होता है। ये क्या होता है, एक मिनट कंफर्म कर लेते हैं। अलाउ होता है या अलाउज ऐसे करके होता है? Database dot allows call out, हाँ अलाउज कॉल आउट्स होता है, ठीक है। मतलब दोनों में यस है लास्ट में, ठीक है।
हम्म, जी।
सेम चीज जो तुम्हारा क्यूएबल अपेक्स होता है, सेम डिक्टो अप्लाई होता है क्यूएबल अपेक्स के लिए कि अगर कोई कॉल आउट करनी है तो उसके लिए तुम्हें एक इंटरफेस इंप्लीमेंट करना होगा जो कि है database dot allows call outs, ठीक है। ये मार्कर इंटरफेस होता है तो इसमें कोई मेथड नहीं होते, ठीक है।
जी। हम्म,
जैसे डेटाबेस डॉट बैचेबल में मेथड होते हैं ना, तीन मेथड होते हैं, स्टार्ट, एग्जीक्यूट, फिनिश,
जी।
और इसमें लेकिन नहीं होता। ये क्यूएबल में भी एक मेथड होता है एग्जीक्यूट, है ना, बट इसमें क्या है, ये एक मार्कर इंटरफेस होता है database dot allows call out.
जी। हम्म,
Marker interface क्या होता है, वो इंटरफेस जिसमें कोई भी मेथड नहीं होता है, ठीक है।
हम्म,
तो जो तुम्हारा database dot allows call out है उसमें कोई भी मेथड नहीं होता है। अब जो क्वेश्चन आता है वो हमारा ये आता है कि क्या हम फ्यूचर मेथड से कॉल आउट कॉल कर सकते हैं क्या, मेक कर सकते हैं क्या? आंसर उसका भी यस है, बट उसके लिए क्या है कि उसके लिए कोई इंटरफेस नहीं होता, क्योंकि batch apex क्या है, ये क्लास है, ठीक है, और फ्यूचर मेथड क्या है, एक मेथड है, ठीक है।
हम्म,
तो मेथड में तो हम इम्प्लीमेंट कर नहीं सकते, है ना, और वो मेथड कहीं भी भी हो सकता है।
जी।
तो उसके लिए जो हमारे पास होता है, उसके लिए हमारे पास होता है कि batch apex का जो सिंटैक्स होता है, ठीक है, उसका होता है एट द रेट फ्यूचर ऑफ, ये सिंटैक्स होता है ना, किसी भी मेथड को फ्यूचर बनाने के लिए हम एट द रेट फ्यूचर लगाते हैं, है ना।
जी।
तो इसके अंदर ब्रैकेट में हम क्या कर देते हैं, इसके अंदर ब्रैकेट में करते हैं हम call outs equal to true. अगर हम ये नहीं करेंगे तो फिर वो जो है क्या कहते हैं, हमको करने नहीं देगा, कॉल आउट नहीं करने देगा, एरर आएगा, ठीक है। जैसे इसको भी इम्प्लीमेंट नहीं करेंगे तो इसमें भी एरर आएगा टू मैनी कॉल आउट्स का,
जी।
ठीक है। इसमें आएगा टू मैनी कॉल आउट्स, इसमें भी आएगा टू मैनी कॉल आउट्स, ये जो एरर है, ठीक है। अगर नहीं करते तो मैं बता देता हूँ, ठीक है, इसको ध्यान में रखना कि अगर हम इंटरफेस इंप्लीमेंट नहीं करते तो ये एरर आती है टू मैनी कॉल आउट्स की।
जी।
ठीक है, सेम चीज इसमें भी आएगा, too many call outs. I think उसमें टू मेनी कॉल आउट्स में वो वन करके नंबर भी देता है शायद, कुछ ऐसे, कुछ तो ऐसे कुछ करके देता है। ठीक है, इसको गूगल गूगल कर लेते हैं क्योंकि मुझे एग्जैक्टली याद नहीं है। हाँ, ये too many call outs colon one करके आता है, ये एक्सेप्शन आती है, एग्जैक्ट जो एक्सेप्शन आती है वो ये आती है, system dot limit exception too many call outs, ये आती है दोनों के केस में, जो ये तुम्हारा वो चाहे batch हो चाहे क्यूएबल हो। ठीक है,
जी।
फ्यूचर के केस में आई थिंक आता है call outs not allowed from future method, ऐसे करके कुछ आती है। ठीक है, इसमें आता है call outs not allowed from future method, ये आती है। ठीक,
हम्म।
ये कुछ आती है, इसका एक बार इसको भी आ, पुष्टि कर लेते हैं इसकी भी। Queueable call outs not allowed, yes, नहीं नहीं क्यूएबल कॉल आउट्स, हाँ ऐसा ही कुछ तो एरर आता है कि call outs not allowed from the future method, जब भी हमने डिस्कस किया हुआ था, है ना, तो वही आते हैं एरर वहाँ पे।
जी।
तो ये सारी चीजें, ये मतलब एरर्स आते हैं और ये बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हैं और इन क्वेश्चंस को जो है क्या कहते हैं, हालांकि मैं इसमें ऐड करता जा रहा हूँ तो इसमें ऐसा कोई मतलब वो वाली बात नहीं है, बट मेक श्योर कि ये जो वीडियो जब भी देखते हो तो ये एक नोट्स बना सकते हो, एक पेन पेपर से लेके या कहीं पे भी लिख सकते हो। ठीक है,
जी।
ठीक है, तो आगे जो हम आज बात करने वाले हैं उसमें आ, कुछ इंपॉर्टेंट इंटरफेसेस की बात करने वाले हैं। कुछ इंपॉर्टेंट इंटरफेस जिसमें कि एक हमारा सबसे पहला जो इंटरफेस आएगा, सबसे पहले अभी हमने कोई भी batch में एक प्रैक्टिकल काम करके नहीं देखा है ना, किसी batch में, बस एक स्केलेटन बनाया बस, उसकी प्रैक्टिकलिटी देखी नहीं है, उसको हमने एग्जीक्यूट किया नहीं कि batch कैसे होता है क्या होता है।
हम्म हम्म, हम्म,
ठीक, तो आज हम जो भी हमारा ये batch है इसको हम पहले कंप्लीट करते हैं।
जी।
कॉन्टैक्ट से जो batch क्लास है इसको कंप्लीट करते हैं। कंप्लीट इन द सेंस की हमने कॉन्टैक्ट पे नेम किया, ठीक है, और इस पे हमने ईमेल भी क्वेरी कर लिया और इस पे फोन भी क्वेरी कर लिया और अकाउंट का फोन भी क्वेरी कर लिया। ये क्वेरी सही है, इसमें कोई प्रॉब्लम?
हम्म, सही है भैया।
ठीक है, ये सब हमने क्वेरी कर लिया। अब हम क्या चाह रहे हैं कि जो कॉन्टैक्ट का फोन है वो अकाउंट, उसमें जो वैल्यू आ जाए वो अकाउंट के फोन की वैल्यू आ जाए, और जो कॉन्टैक्ट में नेम होता है, फर्स्ट नेम होता है, लास्ट नेम होता है, हम नेम फील्ड को इसको मॉडिफाई नहीं करते। ये जो होती है कंपोजिट फील्ड होती है, ये इसका और इसका और दो चार फील्ड्स को मिला के ये नेम बनती है। जैसे ऐसा बनता है ना, डॉक्टर क्या कहते हैं, जेपी सिंह, या एडवोकेट विजय प्रताप सिंह, ठीक है, ऐसे करके नाम बनते हैं। तो वो जो होता है पूरा का पूरा, इसमें क्या होता है, अब उसमें अब जैसे कि फॉर एग्जांपल हमारे पास आया डॉक्टर जेपी सिंह, ऐसे करके आया, ठीक है। तो डॉक्टर क्या हो गया हमारा, सैल्यूटेशन हो गया, ठीक है, जेपी हमारा फर्स्ट हो गया, सिंह लास्ट नेम हो गया, ठीक है। कभी कभी किसी के बीच में आ, उसका पापा का नाम भी आ जाता है, लेट से कि कुछ भी आर के कर देते हैं, कुछ भी मतलब जस्ट रैंडम नेम, ठीक है, कि doctor J P J P R K Singh, R ये जो होता है वो पा, पापा का नाम होता है ना। कभी कुछ लोग अपने पापा का नाम लिखते हैं, ठीक है, जैसे सचिन रमेश तेंदुलकर, तो रमेश उसके पापा का नाम है, है ना।
हम्म। हम्म।
तो वैसे ही यहाँ पे मिडिल, ये मिडिल नेम हो जाता है। कैसे होता है, आप जैसे कि अभी हमारे पास कॉन्टैक्ट में जो है, अगर हम न्यू पे क्लिक करें तो ये जो सैल्यूटेशन होता है इसमें आता है ना मिस्टर डॉक्टर प्रोफेसर, ये जो भी है, और फर्स्ट नेम आ गया, लास्ट नेम, मिडिल नेम नहीं आ रहा, ठीक है। तो जो नेम फील्ड होती है कॉन्टैक्ट में, वो इसको, इसको और इसको मिला के बनती है, ठीक है, वो कंपोजिट होती है। अगर यहाँ पे देखोगे नेम, उसके अंदर सैल्यूटेशन आया, उसके अंदर फर्स्ट नेम आया, उसके अंदर लास्ट नेम आया, ठीक है, लास्ट नेम जो कि सर नेम होता है।
हम्म। हम्म। हम्म,
मिडिल नेम के लिए यहाँ पे शायद यहाँ पे होता है अकाउंट सेटिंग्स में जाके, I am not sure यहाँ पे होता है कि नहीं, या फिर कहीं तो होता है, अच्छा कहीं तो होता है, उसको मिडिल नेम ऑप्शन आता है कि एनेबल, इनेबल कर सकते हो मिडिल नेम का, अकाउंट में जाके उसको इनेबल कर सकते हो, ठीक है।
जी।
तो वो एक अल-, <clears throat> वो एक अलग होता है।
हम्म,
तो ये जो नेम फील्ड होती है वो राइटेबल नहीं होती। अगर हमें कुछ वैल्यू राइट करनी है तो हम फर्स्ट नेम, लास्ट नेम या जो हमारा सैल्यूटेशन फील्ड होता है उस पर राइट करते हैं। कुल मिला के ये था, ठीक है।
जी।
तो हम क्या चाहते हैं कि फर्स्ट नेम, अ, अगर नल है किसी भी कॉन्टैक्ट का, वैसे तो अभी फिलहाल हमारे पास जो एग्जिस्टिंग कॉन्टैक्ट है उनका फर्स्ट नेम नल होगा नहीं, तो जो भी होगा फर्स्ट नेम हम चेंज कर देंगे, ठीक है। हर एक कॉन्टैक्ट का जो हम फर्स्ट नेम कर देंगे उसकी वैल्यू डाल देंगे batch, ठीक।
जी। हम्म।
तो अब इसमें क्या करेंगे, हमारे पास ऑब्जेक्ट लिस्ट है और इस ऑब्जेक्ट लिस्ट की जगह हम यहाँ पे कॉन्टैक्ट ही कर देते हैं, जिससे कि हमारे पास एक बेटर वो रहे कि हमें पता रहे कि हमारी जो क्वेरी है वो कॉन्टैक्ट पे हो रही है, ठीक है।
हम्म।
और यहाँ पे हम साइज निकाल सकते हैं जो भी हमारा है। अब हम यहाँ पे क्या करेंगे, हमें क्या करना है, सबसे पहले चीज ये जो कॉन्टैक्ट आया, अब इसमें जितने भी कॉन्टैक्ट हों बाय डिफॉल्ट 200 200 आएँगे, है ना। तो इसमें जितने भी कॉन्टैक्ट है, कॉन्टैक्ट डॉट फर्स्ट नेम हमें चेंज करना, फर्स्ट नेम में हम क्या कर देंगे, इसमें डाल देंगे batch, ठीक है, और स्पेस दे देंगे या रहने देंगे ऐसे ही, ठीक।
जी।
और हम क्या चाह रहे हैं कि कॉन्टैक्ट डॉट फोन, फोन में हमारी वैल्यू क्या आनी चाहिए, अकाउंट की फोन आनी चाहिए, उसी कॉन्टैक्ट का जो अकाउंट है उसका फोन आना चाहिए, ऐसे, ठीक है।
जी।
कोई कंफ्यूजन है, कुछ समझ में नहीं आ रहा?
नहीं भैया आ रहा।
ठीक है, अगर मैं यहाँ पे ऐसे लिखूं कॉन्टैक्ट और डिस्क्रिप्शन, अब क्योंकि मैं इसी लिस्ट पे अपडेट कर रहा हूँ, ठीक है, अब मुझे यहाँ पे लिस्ट बनाने की जरूरत नहीं है। हुआ क्या था पहले, क्या था कि हम लोग आ, मतलब आ, न्यू लिस्ट बनाते थे यहाँ पे ना तुम, कि ऐसा ठीक है ऐसा लिस्ट बना लिया एक ऐसे करके, है ना, न्यू कॉन्टैक्ट या कॉन्टैक्ट लिस्ट टू अपडेट ऐसे करके एक लिस्ट बनाते थे। मैंने देखा तुमको कई बार बनाए हो, है ना, उससे कोई दिक्कत नहीं है, स्टार्टिंग में ऐसा होता है, कोई प्रॉब्लम नहीं है।
जी।
ऐसे करके एक लिस्ट बनाते हो, ठीक है, और उसमें इसको ऐड करते हो ऐसे, एंड then उसको अपडेट करते हो यहाँ पे, है ना,
जी।
इसको यहाँ पे अपडेट करते हो, बोलते हो कि जो भी हमारी लिस्ट है। लेकिन अभी क्या है, अभी ये लिस्ट है हमारे पास पहले से ही, ठीक है, इसी लिस्ट में हमें चेंज करना है, तो हमें कुछ करने की जरूरत नहीं है, हमें कोई बनाने लिस्ट, नई लिस्ट बनानी नहीं, क्योंकि हम उसी लिस्ट के हर एक आइटम में चेंज कर रहे हैं।
हम्म,
हम सीधा सीधा इसी लिस्ट को अपडेट कर देंगे, अपडेट ऐसे करके, ठीक।
जी।
तो ये क्या करेगा, इसी लिस्ट में पहले क्या किया हमने, ये लिस्ट आई हमारे पास, इसी लिस्ट को हमने चेंज किया, इसी लिस्ट पे फॉर लूप चला के हमने ये चेंज कर दिया, ठीक है, एंड देन इसको अपडेट कर दिया,
हम्म, जी।
ठीक है।
हम्म।
क्या हुआ, बहुत आवाज स्लो आ रही है,
नहीं भैया, माइक दूर था थोड़ा।
अच्छा ठीक है, तो इसी को हमने अपडेट कर दिया यहाँ पे, ठीक। अब ये हमारा पूरा का पूरा एक सिंपल सा, मतलब एक सिंपल सा छोटा सा batch apex बन गया, जिसकी कॉम्प्लेक्सिटी अभी बिल्कुल ही नहीं है, बहुत ही छोटा है, कोई वो नहीं है, है ना, ठीक है। अब अगर हमें इसको एग्जीक्यूट करना हो तो हम क्या करेंगे, हम इस batch क्लास का ऑब्जेक्ट बनाएंगे, क्योंकि हमने पहले भी डिस्कस किया है, ठीक है। इस batch क्लास में कोई वैल्यू नहीं है, कंस्ट्रक्टर में कुछ भी नहीं है, तो हम कुछ भी नहीं भेजेंगे और इसको एग्जीक्यूट कर देंगे हम, जो भी हमारा फिफ्टी थाउजेंड फाइव लैक्स जो भी हमारा बाय डिफॉल्ट देना हो तो दे देंगे, नहीं तो हम दो सौ दे देते हैं, ठीक।
जी।
और अभी अगर इसको एग्जीक्यूट करूं मैं तो इसमें एक एरर आनी चाहिए। एरर क्या आनी चाहिए वो हम एग्जीक्यूट करके देखते हैं, ठीक है। एग्जीक्यूट किया तो यहाँ पे एक एरर आ गई, S object row was retrieved via SQL, और उसने बताया डिस्क्रिप्शन फील्ड।
हम्म, जी।
वो इसलिए मैंने ये जानबूझ के किया था कि यहाँ पे जो डिस्क्रिप्शन है मैंने क्वेरी नहीं किया था और यहाँ पे लिख दिया था, ठीक है।
जी।
तो यहाँ पे हम करेंगे। एक चीज जो तुम्हें मतलब, हम लोगों को हमेशा करनी चाहिए एज अ बेस्ट प्रैक्टिस, मतलब एज अ बेस्ट प्रैक्टिस क्या अपने लिए कि कोड सही है, ये जो क्वेरी हम लिखते हैं ना यहाँ पे सिंगल कोट्स के अंदर, ये क्वेरी हम हमेशा यहाँ पे रन करके एक बार देख लेंगे कि वो चल रही है या नहीं चल रही है, ठीक है।
जी।
क्योंकि कभी-कभी क्या होता है, हम क्वेरी लिख देते हैं, बस उसमें कहीं ना कहीं कुछ ना कुछ या कॉमा या कुछ तो मिसिंग हो जाता है, ठीक है, फिर वो हमारा batch ही नहीं चलता है और एरर हम ढूंढते रहते हैं कि क्या प्रॉब्लम है, क्या प्रॉब्लम है, ठीक। और दूसरी चीज, जब हम यहाँ पे डायनेमिक वेरिएबल्स बाइंड कर रहे हो, जैसे कि कोई वेरिएबल हमने कंस्ट्रक्टर में ले लिया और हम उसको फॉर एग्जांपल मैं कंस्ट्रक्टर बना दे रहा हूँ, उसको यूज नहीं करूंगा, ठीक है। जैसे कि हमने यहाँ पे एक वेरिएबल ले लिया स्ट्रिंग क्वेरी करके, ठीक है, मतलब हम यूजर से ही कह रहे हैं क्वेरी हमको भेज दो, ठीक, और उसको एक वेरिएबल में स्टोर कर लिया यहाँ पे, ऐसे ही करते हैं ना।
जी।
अब क्योंकि ये क्वेरी मुझे इसी के अंदर यूज करनी है तो मैं इसको पब्लिक क्यों बनाऊं, मैं प्राइवेट ही बनाऊंगा, ठीक है।
हम्म,
और मैं यहाँ पे this dot query equal to query ऐसे कर दिया, और एक कंस्ट्रक्टर नॉर्मल बना देते हैं डिफॉल्ट वाला, क्योंकि हमें उसको यूज करना है, ठीक। तो जैसे हमने ये क्वेरी ली और या फिर इसमें हमने कोई नेम ले लिया, लेट्स से स्ट्रिंग उसका कॉन्टैक्ट का नेम हो गया, ठीक है, या स्ट्रिंग कॉन्टैक्ट की आईडी हो गई, ठीक है, या सेट ऑफ आईडी ले ली हमने, स्ट्रिंग की जगह हमने सेट ऑफ कॉन्टैक्ट आईडी ले लिया, ठीक है।
हम्म,
तो ये हमें जो है क्या कहते हैं वो करना पड़ेगा, है ना, बाद में यूज करना पड़ेगा क्वेरी में। तो उसके लिए हम क्या करते हैं, हम एक, मैं बताता हूँ कैसे करेंगे, प्राइवेट सेट, ठीक है। अब लेट से कि इस सेट को हम अपने क्वेरी में यूज कर रहे हैं, तो जब हम यहाँ पे एग्जीक्यूट करेंगे तो ये कुछ ऐसे होगा ना, हम अभी ये कर देते, हम ऐसे बोलेंगे वेयर आईडी इन, और ये जो हमारा सेट है, हमारी जो क्वेरी होगी वो यहाँ पे कुछ ऐसी तरह से लिखे हो, लिखी होगी, है ना, ऐसे ही लिखी होगी ना क्वेरी,
हाँ जी।
ठीक है। अब क्या होगा कि सेट को तो सेट तो यहाँ पे आएगा नहीं, तो सेट से वजह से एरर आएगी अननोन पार्सिंग की यहाँ पे, है ना।
हम्म। जी।
तो जब ऐसा सेट वाला केस होता है तो हम क्या करते हैं, ये जो कॉलन और आगे सेट होता है वो हटा दे, सेट हो चाहे लिस्ट हो, क्या करते हैं, दो curly braces, sorry opening and closing छोटा वाला ब्रैकेट पैरेंथेसिस, और इसके अंदर सिंगल कोट्स के अंदर कॉमा सेपरेटेड आईडी डाल देते हैं, जो भी आईडी डालनी है कॉन्टैक्ट की, एक दो मतलब अपने हिसाब से दो तीन आईडी डाल के चेक कर सकते हो कि क्वेरी चल रही कि नहीं। जैसे मैंने चेक किया तो क्वेरी में जीरो रिकॉर्ड आ रहा है, इसका मतलब क्वेरी चल रही है मेरी, ठीक है। तो जब ऐसा कुछ डायनेमिक बाइंड कर रहा हूँ तो ऐसे क्वेरी का मतलब बेसिकली कर क्या रहे हैं यहाँ पे हम, जो भी हमारी वैल्यू थी उस वैल्यू को हम यहाँ पे रिप्लेस कर रहे हैं बस। यहाँ पे क्या था, यहाँ डायनेमिक था, यहाँ पे हमने उसको रिप्लेस करके चेक कर लिया कि चल रहा है कि नहीं चल रहा है। ये चीज आगे चल के बहुत काम आएगी जब डायनेमिक क्वेरी लिखी होगी, उसमें तुम्हें डिसाइड करना होगा, मतलब क्वेरी रन करनी होगी कि उसमें कुछ डेटा आ रहा है नहीं आ रहा है, तो वो कैसे रन होगा, वो ऐसा ही रन होगा।
जी।
ठीक है,
हाँ जी।
तो ये हो गया। अब ये आ गया हमारा। अब हम इसको रन करते हैं तो अब एरर नहीं आनी चाहिए रन करने के बाद। तो यहाँ पे कंसोल लॉग में चलते हैं और देखते हैं कि अब यहाँ पे देखो आ गया एरर। ये क्या कर रहा है, इनवैलिड ईमेल एड्रेस, ये कुछ तो अभी लेबी at the rate M percent T dot net ऐसे करके कुछ तो लिखा हुआ है, है ना।
हम्म,
तो वो क्या है ना कि एक्चुअली में इस यूजर का ये जो कॉन्टैक्ट है इसका कोई ना कोई कॉन्टैक्ट था जिसकी ईमेल बहुत ही गलत लिखी हुई है, जिसमें बीच में M percent A M P T करके लिखा हुआ है। तो अगर हम यहाँ पे जाएं कॉन्टैक्ट्स में और यहाँ पे ऑल कॉन्टैक्ट्स देखें और ईमेल से सॉर्ट कर लें जिसको ईमेल है, तो यहाँ पे देखोगे तो ये रही एक, एक तो ये रही जो अजीब सी ईमेल है, ठीक है, या तो इसको ऐसे कर दो एडिट करके, और एक ये रही जिसमें भी अजीब सी ईमेल थी, क्योंकि ये ईमेल Salesforce ऑटो जनरेट कर देता है तो इसलिए इसमें आ जाता है, वैसे आप ऐसे ईमेल डाल नहीं सकते हो, ठीक है। ये ईमेल बेसिकली वो गलत थी पुरानी वाली, अब इसको हमने सेव कर लिया।
जी।
अब सेव करके अब अगर चलाएंगे तो चल जाना चाहिए हमारा batch. कोई कंफ्यूजन है, कुछ भी ऐसा लग रहा हो कि नहीं समझ में नहीं आ रहा क्या बता रहे हो, तो वो एकदम बोल दो, कोई दिक्कत नहीं है,
नहीं आ रहा है भैया।
ठीक है। अब इसमें एग्जीक्यूट किया, अब अगर इसको वेट करें थोड़ी देर देखेंगे तो हमारा जो batch है वो चलेगा, कॉन्टैक्ट के फर्स्ट नेम में जो होगा वो batch आ जाएगा हमारा, ठीक है। आप देखो चल गया batch, ठीक है। तो अगर हम यहाँ पे कॉन्टैक्ट्स पे जाएं और इसको फिर से रिफ्रेश करें, ये छोटा वाला जो रिफ्रेश बटन होता है इसको अगर रिफ्रेश करेंगे तो यहाँ पे देखेंगे कि सारे कॉन्टैक्ट में batch आ गया। अब अगर देखोगे तो
जी।
सारे कॉन्टैक्ट में batch आ गया। तो ये हमारा एक सिंपल सा batch था जो कि हमने अभी टेस्ट किया कि मतलब क्योंकि हमने अभी तक जो भी दो क्लासेस batch में पढ़ा बट हमने देखा ही नहीं था कि batch रन कैसे होता है, बस उसके बारे में ही पढ़ते गए उसकी चीजों को देखते हुए, है ना, ठीक है। अब लेट से कि किसी कॉन्टैक्ट को अपडेट करते समय एरर आ जाता है, ठीक,
हम्म,
किसी भी कॉन्टैक्ट को अपडेट करते समय एरर आ जाता है। हमने क्या एक रिक्वायरमेंट है भाई पूछा था कि जो है क्या कहते हैं सक्सेस और एरर, कि अगर सक्सेस हुआ तो हम मेल भेजना है, एरर मतलब काउंट बेसिकली भेजना है ना,
हम्म, जी।
तो उसको कैसे करेंगे, काउंट एंड ऑल को कैसे करेंगे, ठीक। ये कंस्ट्रक्टर वाला पार्ट कमेंट कर देता हूँ और ये क्लियर है, है ना,
जी भैया।
ठीक है। किसी भी कंस्ट्रक्टर में अगर कोई वैल्यू पास हो रही है उसको अगर हमें यूज करना हो तो हम एक वेरिएबल बनाएंगे और उसको डायरेक्ट यूज कर लेंगे, फॉर लूप एंड ऑल कुछ बनाने की जरूरत नहीं पड़ती, ठीक।
जी।
अब हम बात करते हैं कि हमारे पास सक्सेस, लेट से कि हम यहाँ पे वेरिएबल बना लेते हैं कि प्राइवेट और इंटीजर ही होंगे क्योंकि वेरिएबल, लेट्स से कि सक्सेस काउंट, और इनिशियल इसको जीरो कर देते हैं, ठीक है, और इसको कर देते हैं फेलियर काउंट, उसको भी जीरो कर दिया, ठीक। अब क्वेश्चन है ये तुमसे कि हम जब अपडेट कर रहे हैं यहाँ पे तो हमें कैसा पता चलेगा कि कोई रिकॉर्ड सक्सेस हुआ या नहीं हुआ? मतलब कोई तरीका है हमारे पास Salesforce में जिसको हम यूज करके पता कर लें कि सक्सेस हुआ या नहीं हुआ?
डेटाबेस डॉट सेव रिजल्ट भैया उसके
डेटाबेस डॉट सेव रिजल्ट तो वो तो होता है, बट उस डेटाबेस डॉट सेव रिजल्ट आता कैसे है? मतलब किस केस में डेटाबेस डॉट सेव रिजल्ट आता है, हमको कैसे मिलता है डेटाबेस डॉट सेव रिजल्ट? मतलब कुछ हम करते हैं उसके थ्रू मिलता है या कैसे?
मतलब जब भी हम कोई डीएमएल करते हैं तो मिलता है।
जब भी डीएमएल करते हैं, लेकिन डीएमएल कैसे मिलता है? चलो कोई नहीं, मैं बता देता हूँ। जब हम इस केस में तो नहीं मिलेगा ना हमको डेटाबेस डॉट सेव रिजल्ट, इस केस में मिलेगा क्या? हम्म?
ये लिस्ट को
कोई नहीं, कुछ कोई नहीं, कुछ सही गलत कुछ भी।
भैया उसमें अलग अलग मेथड होते हैं ना, मतलब से
किस में मेथड होता है वही तो मैं पूछ रहा हूँ। इस केस में मिलेगा क्या? जो लाइन नंबर चौबीस में लिखा है उस केस में मिलेगा क्या? अच्छा चलो ठीक है, क्वेश्चन चेंज कर देते। ये बताओ कि अगर मुझे करना हो उस तरीके से तो क्या करूँ, क्या चेंज करूँ मैं? इस कोड में मैं यहाँ पे कहाँ पे क्या चेंज करूँ कि मुझे आ, कुछ मिल जाए और उसके बाद फिर मैं उसको शुरू कर दूँ उस पर काम करना।
भैया इसको पहले मतलब सेव ही करते हैं।
हम्म हम्म सेव करते हैं, बट कैसे इस केस में मिल जाएगा क्या डेटाबेस डॉट सेव रिजल्ट? या तो मुझे अच्छा एक काम करो, ये बताओ कि मुझे चेंज क्या करना है इसमें,
चेंज।
कुछ चेंज करना है कुछ भी मतलब?
क्या है इसमें?
हम्म कोई बात नहीं। डेटाबेस मेथड्स, डेटाबेस मेथड्स बोल गए।
भैया नहीं, वो तो डेटाबेस डॉट सेव रिजल्ट उसमें जो लिस्ट होती है उसको सेव करके मतलब उसके ऊपर फॉर लूप चलाते हैं।
उसके ऊपर फॉर लूप चलाते हैं, बट वो डेटाबेस डॉट वो लिस्ट आएगी कैसे, वही तो मेन क्वेश्चन है ना। क्वेश्चन तो वही मेन है ना, कैसे आएगी, इस केस में आएगी क्या? दो तरह के डीएमएल मेथड हमने डिस्कस किए थे, एक नॉर्मल डीएमएल और एक डेटाबेस के डीएमएल।
हाँ जी।
तो यहाँ पे हम नॉर्मल यूज कर रहे हैं।
नहीं, यहाँ पे नहीं आएगी भैया, यहाँ पे डाटाबेस तो वो लगाना पड़ेगा और फिर पास करना पड़ेगा उससे कि मतलब उसमें फॉल्स और ट्रू भी पास कर सकते हैं।
तो वही चीज है ना, तो मैं वही तो पूछ रहा हूँ कि यहाँ पे कैसे आएगा, क्या चेंज करना पड़ेगा हमें।
अच्छा अच्छा जी भैया, वो तो चेंज करना पड़ेगा, ये तो नॉर्मल है।
तो वही तो उतनी देर से पूछ रहा हूँ, वो तो बता नहीं रहा पा रहे हो। डेटाबेस डॉट अपडेट यूज करना पड़ेगा हमें, जिसके अंदर हमारे पास लिस्ट जाएगी और ये जाएगी फॉल्स, और इसका जो आउटकम होता है वो होता है डेटाबेस डॉट सेव रिजल्ट, उसका लिस्ट आता है
लिस्ट
डेटाबेस डॉट सेव रिजल्ट की, और इसकी लिस्ट आएगी और ये इसकी जरूरत नहीं पड़ेगी, है ना, ऐसे ही।
हाँ जी।
और अब हम इसको अगर फॉर लूप चलाएं यहाँ पे, क्योंकि फॉर लूप हमें चलाना पड़ेगा पता करने के लिए कौन सा सही हुआ, कौन सा सक्सेस हुआ, कौन सा एरर हुआ, तो हम इसमें फॉर लूप चलाएंगे। हमें ये कैसे पता चलेगा कौन सा सक्सेस है कौन सा एरर है? हम्म?
कौन- भैया ये रिटर्न करता है ना कि जिसमें मतलब फॉर लूप चलाएंगे जो सक्सेस होंगे सक्सेस मेथड से वो
कौन सा कौ, हाँ सक्सेस होंगे, बट कौन से उससे?
इज सक्सेस होता है S R dot is success करके जो होंगे वो अलग आ जाएंगे और एल्स में अलग आ जाएंगे।
ठीक है, S R dot is success जो कि हमारा बताता है कि सक्सेसफुली प्रोसेस्ड हुआ या नहीं हुआ, है ना।
जी। हाँ जी।
और अगर प्रोसेस हो गया तो इसका मतलब हम सक्सेस काउंट जो भी हमारी वैल्यू है इसमें हम क्या करेंगे, सक्सेस काउंट सक्सेस काउंट में एक वैल्यू ऐड कर देंगे, है ना, ये सक्सेस काउंट हो जाएगा। और फेलियर काउंट में क्या करेंगे, एक वैल्यू ऐड कर देंगे तो वो फेलियर काउंट हो जाएगा एल्स में, क्योंकि अगर सक्सेस नहीं हुआ तो फेल हुआ, है ना।
जी।
और उसके बाद फिर हम यहाँ पे उसको डिबग कर सकते हैं कि system dot debug success count और फेलियर काउंट, मतलब किसी न किसी में तो काउंट आना चाहिए, यहाँ पे जीरो नहीं आना चाहिए, या तो सारे सक्सेस होंगे या तो कुछ सक्सेस कुछ फेल होंगे, है ना,
हाँ जी।
यही होगा, है ना।
हाँ जी। हम्म,
तो ठीक है, आप एक काम करते हैं, इसको फेल कर देते हैं batch को। कैसे फेल करते हैं, कॉन डॉट आईडी, इसमें मैं ना एक आईडी डाल देता हूँ, कुछ भी डाल देता हूँ,
हम्म,
कॉन डॉट आईडी, ठीक है, ये कर दिया मैंने, ठीक। अपडेट के केस में हम आईडी स्पेसिफाई नहीं कर सकते, first of all ID can not be specified, मतलब ID can not be specified का मतलब यह है कि ऐसे असाइन नहीं कर सकते हम उसको।
हम्म,
अपडेट के केस में हमें आईडी चाहिए होगी क्योंकि उसी से अपडेट होगा, बट हम ऐसे नहीं लिख सकते कि कॉन्टैक्ट की आईडी में, अ, जो है क्या कहते हैं, सॉरी अपडेट के केस में कर सकते हैं, इंसर्ट के केस में नहीं कर सकते, तो ये तो चल जाएगा, इसमें कोई प्रॉब्लम नहीं होगी।
हम्म,
अ, इसको फेल करने के लिए हम कोई एक नया फील्ड ले लेते हैं, लेट से कॉन्टैक्ट का फैक्स जो है वो कॉन्टैक्ट के फैक्स के बराबर है, ठीक। ये क्वेरी ही नहीं करी हमने,
हम्म, जी। हम्म,
ठीक है, जब ये क्वेरी नहीं करी तो वो एरर आ जाएगा और फिर हमें बताएगा फिनिश मेथड में कि क्या हुआ, ठीक है।
जी।
तो चलो एग्जीक्यूट करते हैं इसको, और यहाँ पे उसने एरर दे दिया हमको, ठीक है,
जी।
और एरर देते ही वो यहाँ पे, अ, फट गया। तो फटेगा वो डेफिनेटली फटेगा, उसका रीजन है क्योंकि वो अपडेट करते समय आना चाहिए, ठीक है। तो हमारा जो फिनिश वाला होना चाहिए वो ये होना चाहिए, इस पे चलते हैं और इसको डिबग करते हैं। अच्छा ये नहीं है तो ये हो सकता है, ये स्टार्ट मेथड है तो ये फिनिश वाला ये होगा, फिर ये भी नहीं है तो ये वाला होगा। ऐसे हमें देखना पड़ता है क्योंकि पता नहीं चलता कौन सा फिनिश है। तो इसमें भी सक्सेस फेलियर जीरो जीरो ही आ रहा है, ठीक है।
जी।
और जीरो जीरो वो इसलिए आ रहा है क्योंकि ये एक्चुअली में अभी अभी तो ये एक्सेप्शन आ गया है, तो एक्सेप्शन आया है तो वो वैसे भी कुछ नहीं चलेगा, आगे ये चला ही नहीं है।
हम्म।
तो एक्सेप्शन को हटाने के लिए या तो हम यहाँ पे क्वेरी करें या तो हम यहाँ पे कमेंट कर दें, ठीक है। तो हम कमेंट ही कर देते हैं या लगा ही देते हैं, कोई जरूरत नहीं है उसकी, ठीक। अब ये हो गया हमारा। अब अभी क्या होगा कि आप सक्सेसफुल चलेगा तो हमारे पास कितने टोटल 53 रिकॉर्ड्स हैं, 53 है ना।
जी।
तो जो सक्सेस काउंट है उसमें 53 आना चाहिए
हाँ जी।
और फेलियर काउंट में जीरो आना चाहिए, है ना।
हम्म। जी।
तो अब हम यहाँ पे चलते हैं और इसको करते हैं एग्जीक्यूट, और सबसे लास्ट वाला ही खोलेंगे क्योंकि लास्ट टाइम हमें इसी में मिला था। और डिबग करेंगे तो इसमें कुछ नहीं है, इसको ओपन करेंगे शायद इसमें कुछ हो। हाँ, बट यहाँ पे क्या आ रहा है, जीरो आ रहा है। ऐसा जीरो क्यों आ रहा है? चलो हो सकता है कि ये कुछ नहीं चला। चलो एक काम करते हैं, यहाँ पे सक्सेस काउंट में मैं यहाँ पे वैल्यू डाल देता हूँ कुछ भी रैंडम वैल्यू उन्नीस सौ तिरासी, कहीं से भी तो लिख गया बट लिख गया, ठीक है।
जी।
तो अब इसमें उन्नीस सौ तिरासी आ जाना चाहिए, है ना, आ जाना चाहिए कि नहीं?
भैया ये हम्म, ये एक मेथड का दूसरे मेथड में थोड़ा यूज कर सकते हैं।
वो वेरिएबल तो वही है ना, देखो यहाँ से ऊपर तक
अच्छा हम्म हम्म। तो वो जीरो ऊपर से उठा रहा है ना।
वेरिएबल तो वही है ना। हाँ जीरो उठा रहा। अब भी क्या तिरासी, उन्नीस सौ तिरासी आना चाहिए।
हम्म,
हम्म
नहीं भैया जीरो ही लेगा वो,
जीरो क्यों लेगा?
क्योंकि ऊपर से उसे जीरो मिलेगा ना जब वो इस मेथड को रन करेगा।
बट यहाँ तो हम चेंज कर रहे हैं ना।
अच्छा हाँ, लेकिन इसकी वैल्यू उसको असाइन हो जाएगी। हाँ ये आना चाहिए भैया। उन्नीस सौ तिरासी।
ये क्या आना चाहिए, जीरो या क्या आना चाहिए?
भैया जीरो ही आएगा, वो जीरो ही उठाएगा फिर से।
जीरो ही आएगा, क्यों आएगा?
क्योंकि सक्सेस काउंट जो है वो यहाँ पे वन नाइन्टी वन एट्टी थ्री लेगा, लेकिन वो इस मेथड के लिए तो जीरो ही उठाएगा ना उसको फिर।
हम्म इस मेथड के लिए जीरो उठाएगा, आंसर सही है,
हाँ जी।
बट क्यों?
क्योंकि भैया जो ऊपर वेरिएबल बना है वो जीरो लिया है ना हमने।
बट फिनिश में एग्जीक्यूट मेथड में तो चेंज कर रहे हैं ना हम,
हम्म।
नहीं समझे?
जी।
ऊपर हमने जीरो लिया, एग्जीक्यूट में हमने कर दिया चेंज,
हम्म, जी।
तो अब वो चेंज वाला लेना चाहिए कि नहीं लेना चाहिए?
हम्म, लेना तो चाहिए भैया, लेकिन वो if else की कंडीशन में भी जीरो ही उठा रहा था, आपने ऐड करा था अपन फिर भी जीरो ही ले रहा था।
फिर भी जीरो दे रहा था, गुड, ठीक है। आ, चलो उसमें आ, कोई वो नहीं है, क्या कहते हैं ना, मैं बताता हूँ, जीरो ही लेगा। क्यों लेगा? उसका आंसर ये है कि एग्जीक्यूट, स्टार्ट और फिनिश एक अपने थ्रेड में चलते हैं, उनका अपना अलग ट्रांजेक्शन होता है, ठीक है।
हाँ,
ये हमने पहले डिस्कस किया था कि स्टार्ट और एग्जीक्यूट और जो फिनिश होगा वो एक अलग थ्रेड में चलेगा और इनका एक अपना अलग ट्रांजेक्शन होगा,
जी। हाँ जी।
ठीक है।
हम्म,
अ, जब इनका अपना अलग ट्रांजेक्शन होगा, अ, सब कुछ होगा, तो फिर वो अपने ही थ्रेड पे चलेंगे ना। तो हम यहाँ पे कुछ भी कर दें, जैसे ये थ्रेड में आएगा इसको वेरिएबल, फिर वो यहाँ से उठा लेगा।
हम्म,
मतलब देखो ये तीनों अलग अलग उसमें चलते हैं। इसका एक जब स्टार्ट चलेगा तो ये अपने ही अलग उसमें चलेगा, थ्रेड में चलेगा। इसको ये, मा-, ये ऐसा मान के चलता हो, अगर इसको ऐसे मान के चले कि, अ, ये तीन मतलब माफिया हैं, ठीक है, हर एक माफिया का अपना अपना गैंग है, ठीक है।
जी।
तो ये चलेगा तो ये अपने ही उसमें चलेगा कि मुझे कोई मतलब नहीं है एग्जीक्यूट और फिनिश से, हाँ जो भी मेरे पास है वो मैं एग्जीक्यूट को दे दूंगा कि ले ले तू थोड़ा सा काम कर ले, ठीक है।
हम्म।
जब एग्जीक्यूट फिनिश होगा उसको कोई मतलब नहीं है, एग्जीक्यूट जब चलेगा, कई बार चलेगा ना एग्जीक्यूट, तो
हाँ जी, चंक्स में से।
उसको कोई मतलब नहीं है किसी से, ठीक है, कोई लेना देना नहीं है, क्या कहते हैं।
हम्म,
उसके बाद हमारे पास आएगा फिनिश मेथड, ये इसको भी कोई लेना देना नहीं है किसी से, ना स्टार्ट से ना एग्जीक्यूट से, बस ये इतना वेट करेगा हाँ कि उसने कर दिया तो उसके बाद ही चलेगा,
हाँ जी। हम्म,
ठीक है।
जी।
तो उसके बाद जो है क्या कहते हैं, अब अगर अब होता है ना अंडरवर्ल्ड में तो गुंडे तो कई सारे होते हैं चुटकू मुटकू, लेकिन उनका सबका एक बाप होता है,
हाँ जी।
ठीक है। तो वैसे ही अब अगर मुझे इसमें जो भी वैल्यू मैंने चेंज कर दी है वो फिनिश मेथड में चाहिए, या मैंने स्टार्ट मेथड में चेंज कर दी वो एग्जीक्यूट में चाहिए, मतलब मुझे किसी भी मेथड की वैल्यू चाहिए दूसरे मेथड में, मतलब स्टार्ट किया तो एग्जीक्यूट में चाहिए, एग्जीक्यूट किया फिनिश में चाहिए, क्योंकि इसी ऑर्डर, इसी ऑर्डर में एग्जीक्यूट होते हैं,
जी। जी।
ठीक है।
हम्म,
तो वो चाहिए तो कैसे चाहिए, उसके लिए हम एक इंटरफेस इंप्लीमेंट करते हैं जिसका नाम है Database.Stateful. ठीक है, ये भी एक मार्कर इंटरफेस है, इसका भी कोई मेथड नहीं होता। ये अब क्वेश्चन ये बनता है कि हम Database.Stateful interface किस लिए यूज करते हैं। इंटरव्यू में पूछा जाता है कि what is the use of Database.Stateful interface.
हम्म।
ठीक है, या तो ये पूछेंगे कि तुमने Database.Stateful interface use किया, या पूछेंगे कि स्टेटफुल इंटरफेस यूज किया है। ठीक है, तो अब यूज तो कर रहे हैं हम लोग।
हम्म,
ठीक है, तो उस केस में जो है क्या कहते हैं, हमें वो करना पड़ेगा, आ, क्या बोलते हैं इसको, आ, करना पड़ेगा।
जी।
तो क्या इसका यूज क्या है, Database.Stateful interface का यूज क्या है कि ये स्टेट मेंटेन करता है वेरिएबल्स की। ठीक है, बहुत ही ध्यान से इसको सुनना, maintains the states of the variable. सिर्फ और सिर्फ वेरिएबल की स्टेट मेंटेन करता है। कुछ लोग क्लास और मेथड बोल जाते हैं क्योंकि उन्हें पता नहीं होता, पता या पता नहीं होता, या तो उन्होंने जो है क्या कहते हैं आ, सही से किया नहीं है।
जी।
ठीक है, तो उसमें होता क्या है कि हमारा जो Database.Stateful interface होता है वो होता है वेरिएबल्स की स्टेट को मेंटेन करने के लिए।
हम्म,
ठीक है, maintains the states of the variables जो कि उस क्लास में डिफाइन है, उसी क्लास के डेटाबेस जो batch का क्लास का वेरिएबल है उसी क्लास के वेरिएबल्स के स्टेट्स को मेंटेन करता है। ठीक है, क्लियर?
जी भैया। हम्म। क्लियर भैया।
तो अब इससे क्या होगा कि इसमें जो भी वैल्यू, अब जो भी मैं चेंज करूं, अब यहाँ पे मैं change success count failure count करूंगा, अब जो भी यहाँ पे मैं चेंज करता रहूंगा इस वैल्यू में स्टोर होता रहेगा और वही वैल्यू मुझे यहाँ पे फिनिश मेथड में मिलेगी। ठीक, अब अगर मुझे करनी हो तो कैसे, अब इसको टेस्ट कर लेते हैं। लॉग्स में जाके हमारे पास कोई लॉग्स नहीं है, इसको एग्जीक्यूट करते हैं तो आई थिंक ये वाला होना चाहिए, ये स्टार्ट है तो ये वाला होना चाहिए, फिर ये भी नहीं है, ये है।
सबसे ऊपर
तो आप अगर देखोगे तो सक्सेस काउंट में कितना आ रहा है,
फिफ्टी थ्री।
53 आ रहा है ना, क्योंकि सारे के सारे रिकॉर्ड सक्सेसफुली प्रोसेस हो चुके हैं।
हाँ। जी।
ठीक है, बिना किसी एरर के। तो जब भी अगेन जब भी तुम्हें एग्जीक्यूट मेथड में कुछ काउंट करना, कुछ प्रोसेस करना है और एग्जीक्यूट मेथड की वैल्यूज को तुम्हें फिनिश मेथड में चाहिए, तब आप कौन सा इंटरफेस यूज करोगे, Database.Stateful interface along with the variable at the class level. ठीक है,
जी।
कभी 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 मतलब इसका बहुत यूज होता है, ऐसा नहीं है कि ये मैंने ऐसे नॉर्मल बता दिया, मैंने इसलिए इसलिए एक एग्जांपल बताया कि इसका बहुत यूज होता है। इसका यूज कब होगा, जब बहुत सारे रिकॉर्ड प्रोसेस करने होंगे एक साथ,
हम्म।
ठीक है, जो कि हमारे पास पता ही नहीं होगा, ठीक है। उसके बाद जो है क्या कहते हैं, हमारे पास बहुत सारे वो होंगे, क्या बोलते हैं उसको, कॉल आउट कर रहे होंगे, तो एक बार में जब कॉल आउट करते हैं, कॉल आउट मतलब इंटीग्रेशन, ठीक है, जब हम कॉल आउट करते हैं तो क्या होता है कि उसमें जैसे कि हमारे पास बहुत सारे रिकॉर्ड है तो पेजेस में आते हैं।
जी। जी।
पेजेस मतलब पेजेस समझ रहे हो ना कि एक पेज, दो पेज, तीन पेज, एक पेज में दस रिकॉर्ड आ गए, दूसरे में दस रिकॉर्ड आ गए, तीसरे में दस रिकॉर्ड आ गए, ऐसे करके, ठीक है।
जी।
तो उस केस में हमें इसकी बहुत जरूरत पड़ती है इंटरफेस की, क्योंकि उस चीज को हमें वो करना पड़ता है, ठीक है।
हम्म।
तो ये हमारा हो गया Database.Stateful Interface, ठीक।
जी।
ऐसे ही तुम्हारा जो ये इंटरफेस होगा वो दूसरा वाला होगा database dot allows call outs करके। सारे के सारे यहाँ पे आते नहीं है, इसलिए हमें कुछ लिखने भी पड़ते हैं अपने से, ठीक है। जैसे बैचेबल आ गया था, आ, उसका क्या कहते हैं हमारा क्यूएबल आ गया था, ठीक है, बट ये स्टेटफुल और अलाउज कॉल आउट नहीं आता, तो हमें लिखना पड़ता है।
जी। हम्म।
तो ये भी एक मार्कर इंटरफेस है। तो कॉल आउट अलाउ करने के लिए हम ये मार्कर इंटरफेस यूज करते हैं, जिसमें हम कहते हैं कि ठीक है इस batch से अब तुम कॉल आउट कर सकते हो,
जी।
ठीक है। अब अगेन ये जो लॉजिक हमने लिखा है, ये लॉजिक हम, क्योंकि अभी तो हमें क्या था, अभी हम क्या कर रहे थे, जो भी था यहाँ पे हमने एक सिंपल batch के अंदर एग्जीक्यूट मेथड के अंदर लिख दिया पूरा का पूरा, और लिख भी सकते हैं, ऐसा कोई मतलब हार्ड एंड फास्ट रूल नहीं है कि हम ट्रिगर की तरह batch के अंदर कोड नहीं लिखेंगे। batch के अंदर इसके अंदर तुम हजार लाइन का कोड लिखना चाहो हजार लाइन का लिख दो, कोई मना नहीं करेगा, ठीक है।
जी।
लेकिन कभी कभी क्या होता है कि मतलब कभी कभी क्या मतलब हम कोशिश करते हैं कि अगर हम कोई का कोड किसी क्लास के अंदर भेज सकते हैं, ठीक है, तो हम वो कोड क्लास में लिख देते हैं।
जी।
एक हेल्पर क्लास बनाई, जैसे batch की उस जैसे ट्रिगर की हैंडलर और हेल्पर होती है ना,
हाँ जी।
इसी तरह batch की हेल्पर क्लास होती है, ठीक।
हम्म।
हम हेल्पर क्लास बना के उसमें मेथड बनाया हमने, उससे कुछ रिटर्न करा लिया, ठीक, और रिटर्न कराने के बाद उसको हमने एक वेरिएबल में स्टोर कर लिया और उस पर जो भी हमें कुछ करना है रिटर्न हम तब कराते हैं जब हमें उसके ऊपर कुछ करना हो। जैसे एरर लॉग वाला अगर याद हो तो हम उसमें क्या कर रहे थे, हम उसमें रिटर्न कर रहे हैं वैल्यू को, कि जिससे कि हम उस क्लास को कहीं पे भी यूज करेंगे, ठीक है।
हाँ जी।
जैसे ये लॉगर वाला है, I don't know कि तुमने किया हुआ है या नहीं किया हुआ है, जैसे
किया था ये इवेंट रिटर्न कराए थे आपने।
ठीक है, अब जैसे यहाँ पे ये टाइटल मैं सिर्फ एक ही वैल्यू पास कर रहा हूँ, यहाँ पे टाइटल है, यहाँ पे डाल दी, ठीक है। तो अब अगर मुझे इसको यूज करना हो, यहाँ पे जब एरर आती है तो मैं यहाँ पे यूज कर सकता हूँ ना लॉगर डॉट, ये जो मेरा लॉग एरर करके मेथड है, ठीक है, और इसके अंदर मुझे जो भी सिंपल टाइटल ऐसे करके कुछ भी डाल दिया, और इस, इसका टाइप है सिस्टम इवेंट, तो यहाँ पे सिस्टम इवेंट में इवेंट डाल दिया एंड देन ऐसे कर दिया इवेंट, ठीक है। एंड अब मैं इसको इंसर्ट कर सकता हूँ इवेंट, अगर नहीं किया हो तो इसको कर सकते हो। ये क्या अभी तक क्या था हमने, ये मेथड क्या करता है, लॉगर कुछ पैरामीटर्स का एक्सेप्ट करता है। अब इसमें तुम कुछ भी डाल दो, इसमें एबीसीडी डाल दो, मोगैम्बो खुशुआ डाल दो, कुछ भी डाल दो, वो यहाँ पे प्रिपेयर करेगा और फिर वो जो प्रिपेयर हुआ ऑब्जेक्ट उसी को रिटर्न कर देगा कि ये लो इसमें ये वैल्यूज थी, ये मैंने प्रिपेयर करा, इसको रिटर्न किया।
हम्म।
आप जब भी ये मेथड यूज करो तो इसी तरह का एक वेरिएबल बना के उसमें वैल्यू स्टोर कर लो। तो जो ये असाइनमेंट ऑपरेटर होता है उसके जो राइट साइड होता है, इसका जो कैलकुलेशन होगा लेफ्ट साइड वाले वैल्यू में स्टोर होगा, लेफ्ट साइड वाले वेरिएबल में, है ना। और स्टोर करते समय वो ये चेक करेगा कि इसका जो रिटर्न टाइप है इस, इस वाले वेरिएबल के रिटर्न टाइप से मैच करता है कि नहीं। अगर नहीं करता तो पहले ही एरर दे देगा, और अगर करता है तो चलेगा, कोई दिक्कत नहीं है।
जी।
तो वो यहाँ पे सिंपल सा उसने यहाँ पे चला दिया, ठीक। तो ये रिटर्न टाइप जो मेथड रिटर्न करते हैं ना, इस पे प्रैक्टिस करो, इस पे तुम्हें प्रैक्टिस करने की जरूरत है, क्योंकि मोस्टली जब काम करोगे तो आधे से ज्यादा पचास परसेंट ऐसे मेथड होंगे जिसमें तुम्हें कुछ खुद रिटर्न करना पड़े। ये मेथड तुमने खुद ही लिखा है, ठीक है, बट तुम्हें ही सोचना पड़ेगा कि मैं एक अलग से मेथड डालूं, उसमें से मुझे क्या रिटर्न कराना है, रिटर्न कराना है या नहीं कराना है, वो सारी चीजें तुम्हें सोचनी पड़ेंगी, ठीक है। तो वो अभी से प्रैक्टिस करना शुरू कर दो।
जी
कोई मेथड आए उसमें से कुछ रिटर्न कराना है, क्या कराना है, क्यों कराना है, वो सारी चीजें प्रैक्टिस करनी शुरू कर दो, ठीक है।
जी।
तो ये जो तो हमारा था वो ये था हमारा कि जो Database.Stateful Interface होता है वो कैसे काम करता है, ठीक है। उसका जो यहाँ पे पूरा का पूरा हमें डिस्कस किया आज हमने, वही किया Database.Stateful। मेन हमने जो डिस्कस किया वो यही डिस्कस किया है ना,
जी।
Database.Stateful, ठीक। अब Database.Stateful किस लिए यूज होता है, वही हमने क्या कहते हैं अभी भी डिस्कस किया है कि maintains the states of the class variable, class variables,
मेंटेन variable. जी।
method के नहीं। वो बोलते हैं कभी कभी कोई पूछ सकता है कि मेथड के वेरिएबल भी की स्टेट भी मेंटेन करेगा क्या, तो नहीं, किसकी मेंटेन्स करेगा, क्लास के वेरिएबल्स की, जो क्लास लेवल पे बने होंगे, ऑब्जेक्ट लेवल मेथड लेवल वालों को ही नहीं करेगा वो, ठीक है,
जी भैया।
ये हमारा जो है क्या कहते हैं batch apex का अगला पार्ट था Database.Stateful Interface. ठीक है,
जी।
अभी तक कोई डाउट, कुछ भी, कोई कंफ्यूजन?
नहीं भैया।
ठीक है, नेक्स्ट जो हम बात करने, अगेन इसका जो Database.Stateful Interface का है, मैं यहाँ पे, अ, रिसोर्सेस डाल देता हूँ। रिसोर्सेस क्या ही होंगे इसमें, दो तीन, अ, रिसोर्सेस मैं डाल देता हूँ, अभी के अभी डाल देता हूँ। ठीक है, तो उससे हमारा एक वो साथ में चलता रहेगा। ठीक है, तो ये हो गया हमारा एक क्या कहते हैं Database.Stateful का। ठीक है, और एक जो हमने अभी डिस्कस किया वो क्या था, ठीक है, Database.AllowsCallout का। ठीक है, ये मिल नहीं रहा है, इस आई थिंक होगा ही नहीं शायद, इसमें प्रॉब्लम हो सकती है। ठीक है, कोई बात नहीं, अगर कुछ है तो मैं ये रिसोर्स डाल देता हूँ। ठीक, नेक्स्ट जो हम डिस्कस करने वाले हैं वो हम डिस्कस करने वाले हैं जो है वो होगा ए, मतलब एक ही एक तरह का batch तो नहीं कह सकते, async apex ही है। उसको हमने जब हमने async apex डिस्कस किया था तो हमारे पास क्या थे, हमारे पास तीन चार तरह के async apex थे। नंबर वन फ्यूचर एपेक्स जो कि हमने डिस्कस कर लिया। ठीक है, नंबर टू हमारे पास क्यूएबल एपेक्स था जो कि फ्यूचर की लिमिट्स को दूर करने के लिए आया। उसके बाद फिर क्यूएबल एपेक्स के बाद हमारे पास नंबर थ्री आया batch apex जो कि क्यूएबल में जो लिमिट्स थी उनको दूर करने के लिए आया। और batch apex के बाद हमारे पास आया शेड्यूल्ड एपेक्स, ये जो कि बहुत ही अलग तरीके का async apex है जिसको कि हम कल डिस्कस करने वाले हैं।
जी भैया।